Hello everyone, welcome to Defence Plexus. My name is Naina and आज हम जो डिस्कस करेंगे वो हम करेंगे यूपीपीएससी का सी सेट 2019 का। लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ 2020 का सी सेट डिस्कस किया था, ठीक है। उसमें हमने स्पेशली hindi के क्वेश्चन डिस्कस किए थे और आज हम डिस्कस करेंगे 2019 के क्वेश्चन। एक चीज़ और, ये जो यहाँ पे hindi के क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ, ये जो मैंने सीरीज़ स्टार्ट की है, ये ऐसा नहीं है कि आपका सिर्फ पीसीएस का एग्ज़ाम है उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जो भी आपके अपकमिंग यूपीएसआई का एग्ज़ाम हो गया जैसे, है ना, जो भी आपके upcoming R O R A R O और ए आर ओ का एग्ज़ाम हो गया, या फिर आपका जो भी अब अपकमिंग स्टेट पीसीएस हो गया, लोअर पीसीएस हो गया, जिन भी एग्ज़ाम्स में hindi आती है उसके रिगार्डिंग ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के बाद लाइक ज़रूर कर दिया करिए और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। इंस्टा पे आप जाके हमें फॉलो कर सकते हैं, हमारे दो पेजेस हैं, defence plexus और I am a love army. Okay, start करते हैं आज का लेक्चर। यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य चुनिए। अगेन वो एरर वाला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, है ना, कि इसमें से बताओ कि शुद्ध वाक्य कौन सा है। देखते हैं शुद्ध वाक्य कौन सा है। पहला क्या है, चार दीवारी के पार एक सुंदर इमारत है। सेकंड है आपका उपरोक्त वाक्य का संज्ञान लें। थर्ड है शिक्षणेतर कर्मचारी आज शाम को एकत्र होंगे। या फिर फोर्थ है यह कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, I hope सबको पता ही होगा, पढ़ने से पता चल रहा है, यह कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा option number D is a right answer, यह कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से वह वाक्य छांटिए जिसमें क्रिया विशेषण का प्रयोग किया गया है। यहाँ कैसे कैसे लोग एकत्र हुए हैं, वह काली गाय घास चर रही है, मुझसे खट्टा फल नहीं खाया जाता है, या फिर तुम जी जान लगाकर पढ़ रहे हो। देखो सबसे पहले तो ये पता करो कि क्रिया विशेषण क्या होता है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वर्ब को हम क्या कहते हैं, वर्ब को हम कहते हैं क्रिया। ओके, अब ये क्रिया विशेषण क्या है, जो शब्द जो वाक्य क्रिया की विशेषता बताएंगे उनको हम क्रिया विशेषण ही तो कहेंगे भैया। जो वाक्य क्रिया की विशेषता बताएंगे उन्हें हम क्रिया विशेषण कहेंगे, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि इनमें से बता दो कि क्रिया की विशेषता कौन बता रहा है, और विशेषण को क्या बताया था मैंने आपको, क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं।
है ना। देखो अब पढ़ो, ध्यान लगाओ, यहाँ कैसे कैसे लोग एकत्र हुए हैं, इसमें कुछ बता थोड़ी ना रहा है, इसमें तो वो तुमसे पूछ रहा है कि यहाँ कैसे कैसे लोग एकत्र हुए हैं, क्वेश्चन तो पूछ रहा है, गलत हो जाएगा। वह काली गाय घास चर रही है, इसमें कहाँ से पता चल रहा है कि क्रिया की, क्रिया तो तुम्हारी ये हो गई ना, रही है, और खाया जाता है और पढ़ रहे हो, ठीक है। इसमें से कहाँ क्रिया की कौन सी क्वालिटी बता रहा है, वो बता रहा है काली गाय, काली गाय घास चल रही है, तो गाय क्या हो गई आपकी संज्ञा हो गई ना, तो, तो उसकी, उसकी विशेषता बता रहा है, तो ये भी गलत हो जाएगा। थर्ड है मुझसे खट्टा फल नहीं खाया जाता, अगेन ये संज्ञा की विशेषता बता रहा है कि मुझसे खट्टा फल नहीं खाया जाता, ये भी गलत हो जाएगा। अब लास्ट वाला देखते हैं, तुम जी जान लगाकर पढ़ रहे हो। देखो तुम पढ़ रहे हो और तुम कैसे पढ़ रहे हो, तुम जी जान लगाकर पढ़ रहे हो, तो इसने बताई ना क्रिया की विशेषता। I hope मैं आपको समझा पा रही होंगी। इसने बताई ना क्रिया की विशेषता, तो ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर। उसने यही तो पूछा था कि क्रिया विशेषण बता दो, सिंपल। तो सेकंड का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number D. Next question देखेंगे। अब ये आ गया तुम्हारा क्वेश्चन शब्द से, ठीक है। गमला और आलपीन किस भाषा के शब्द हैं? पहले मैं तुम्हें थोड़ा सा बता दूं, समझा दूं, उसके बाद क्वेश्चन पे आती हूँ। देखो ये टॉपिक है hindi में एक शब्द का, ये एक टॉपिक है शब्द का। अब तुम सबसे पहले ये देखो कि शब्द होते कितने प्रकार के हैं, जो तुम्हारे काम की चीज़ है। शब्द होते हैं तुम्हारे देशज, विदेशज और होते हैं तुम्हारे संकर शब्द। क्या बोला मैंने? देशज, विदेशज और संकर शब्द होते हैं तुम्हारे तीन तरीके के। अब एक एक करके देखो कि होते क्या हैं ये संकर शब्द। देशज शब्द के बारे में डिस्कस करेंगे पहले। तो फर्स्ट है देशज शब्द क्या होते हैं। नाम से पता चल रहा है देश, है ना, देश हमने देखा है यहाँ पे, तो पता चल गया कि ये देशी शब्द की बात कर रहा है। It's not desi, it's देशी। ओके, देशी शब्द की बात कर रहा है, तो जो भी हमारे इंडिया में यूज़ होते हैं ना देशी शब्द, उनको हम कहते हैं देशज शब्द। एग्जाम्पल देखो, अब समझ आएगा तुम्हें। सरसों हो गया, किसी और कंट्री में बोला जाता है क्या सरसों? नहीं, है ना, इंडिया में ही तो बोलते हैं। और तुम्हारा हो गया पान, और तुम्हारा हो गया क्या बताऊं मैं, हाँ भिंडी, ये भी तुम्हारा हो गया देशज शब्द। जो अपने देश में बोले जा रहे हैं शब्द, उनको हम देशज शब्द कहेंगे। अब आ जाओ विदेशी शब्द पे। विदेशी शब्द तुम्हारे बहुत तरीके के होते हैं। अंग्रेजी होते हैं, जैसे यहाँ दिया हुआ है, पुर्तगाली होते हैं, जापानी होते हैं, फ्रेंच होते हैं, ये सब होते हैं तुम्हारे देश विदेशज शब्द। और होते हैं तीसरे संकर शब्द। संकर शब्द का मतलब ही इस, देखो संकर का मतलब क्या होता है, संकर का मतलब होता है जोड़ना। तो दो डिफरेंट डिफरेंट वर्ड मिलकर एक शब्द बनाते हैं, उनको हम संकर शब्द कहते हैं। जैसे मैं यहाँ लिखूँ रेलगाड़ी, इसको अगर मैं तोड़ूं तो बनेगा रेल प्लस गाड़ी, तो ये दो शब्दों के मिलने से एक शब्द बना ना, रेलगाड़ी। ये हो गए संकर शब्द। समझ आया? ठीक है, अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। वो पूछ रहा है गमला और आल्पीन किस भाषा के शब्द हैं। अब देखो इसके शब्द ना तुम्हें अलग अलग याद करने पड़ेंगे। मैं तुम्हें एक पूरी लिस्ट प्रोवाइड करूंगी, इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्स में आई हुई है, तुम वहां से पढ़ लेना। ठीक है, इसका राइट आंसर देखो सबसे पहले, इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंच। गमला और आल्पीन फ्रेंच भाषा के शब्द हैं। तो भैया अंग्रेजी भाषा के शब्द क्या होंगे? अंग्रेजी भाषा के शब्द के भी एग्जाम्पल मैं तुम्हें बता रही हूँ, नोट डाउन कर लो। अंग्रेजी भाषा का शब्द हो गया तुम्हारा टिकट। टिकट को hindi में कुछ और थोड़ी ना बोलते हो, यही तो बोलते हो। कलेक्टर, इसकी कुछ और hindi थोड़ी ना होती है, यही तो होती है। और तुम्हारा हो गया पाउडर, इनको भी तो पाउडर ही तो बोलते हो hindi में, या कुछ और बोलते हो, है ना। यही हो गए ना सब, ये हो गए सारे तुम्हारे अंग्रेजी भाषा के शब्द। पुर्तगाली भाषा के शब्द क्या होते हैं? पुर्तगाली भाषा के शब्द होते हैं तुम्हारे आल्पीन, आल्पीन। और होता है एक और लिख लो, अलमारी, अलमारी। ठीक है, ये हो गए तुम्हारे पुर्तगाली भाषा के, इनको नोट कर लेना। ठीक है, पूछे जाते हैं एग्जाम्स में ये। जापानी भाषा का क्या होगा? जापानी भाषा का एग्जाम्पल होता है रिक्शा। समझ आया? सबके एग्जाम्पल मैंने तुम्हें बता दिए और बता दिया कैसे कैसे होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हम देखेंगे हंसपद विराम चिन्ह का प्रयोग होता है। देखो हंसपद होते क्या हैं पहले ये जान लो, इसकी कथा कहानी क्या है। देखो हंसपद को हम इससे रिप्रेजेंट करते हैं, ये सिग्नेचर, ये साइन होता है हंसपद का। ठीक है, हंसपद को हम इससे रिप्रेजेंट करेंगे, किससे? इससे। हंसपद को हम इससे रिप्रेजेंट करेंगे, ये होता है साइन। पूरा ब्रैकेट मत समझ लेना, मैं सिर्फ पर्टिकुलर इस साइन की बात कर रही हूँ। ये होता है हंसपद। ठीक है, और दूसरी बात ये, इसका दूसरा नाम क्या होता है ज़रा ये भी नोट करो। इसका दूसरा नाम होता है त्रुटि विराम। इसका दूसरा नाम होता है त्रुटि विराम। देखो त्रुटि से पता चल रहा है क्या होता है, इसका मतलब होता है एरर। तो ये कहीं ना कहीं वहीं यूज़ होंगे ना जहाँ एरर होगा या कोई गलती होगी, वहीं यूज़ होंगे। और विराम का मतलब होता है ये, यानी स्टॉप, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका। आप पढ़ो, वाक्य को पूरा करने के लिए नहीं, मैंने आपको बताया ना कि कहीं ना कहीं कम, कमी होगी तब यूज़ करेंगे, ये नहीं होगा। संकेत देने के लिए ये भी नहीं होगा। अर्थ स्पष्ट करने के लिए नहीं। फोर्थ क्या है, लिखने में अक्षर छूटने का संकेत देने के लिए, हाँ बिल्कुल एरर आ जाएगा ना जब अक्षर छूट जाएगा तो वहाँ पे हम यूज़ करेंगे इसका। तो हंस पद का प्रयोग होगा लिखने में अक्षर छूटने का संकेत देने के लिए। ओके, फोर्थ का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D. Next question देखेंगे, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द क्या है? निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द निसंदेह है, निसंकोच, उज्जवल या फिर महत्व। राइट आंसर देखो इसका हो जाएगा महत्व। अब एक चीज और, उसने पूछा है तुमसे अशुद्ध, जल्दीबाजी में ये मत मार्क कर देना कि उसने शुद्ध पूछ लिया, नहीं अशुद्ध, इसको, इस चीज को पहले मार्क कर लिया करो। तो अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द महत्व है, क्यों है? महत्व कैसे लिखा जाता है? महत्व भैया ऐसे लिखा जाता है, इसमें दो ता आते हैं, एक आधा ता और एक पूरा ता, ठीक है, ऐसे लिखते हैं महत्व। और यहाँ पे क्या है, इन्होंने आधा ता लगा दिया तो ये गलत हो जाएगा ना। तो फिफ्थ का राइट आंसर तुम्हारा क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये अशुद्ध है। निसंदेह, इसका मतलब क्या होता है, यानी कोई संदेह नहीं है, निसंदेह, ठीक है। निसंकोच यानी बिना संकोच के, कोई संकोच नहीं है। उज्जवल मीन्स होता है तुम्हारा उजाला, है ना। और महत्व का मतलब तो सबको पता ही है, इंपॉर्टेंट होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, आभ्यंतर का विलोम होता है। वो पूछ रहा है कि आभ्यंतर का विलोम क्या होता है। तो भैया जी पहले ये देखो, आभ्यंतर होत का मतलब क्या होता है। आभ्यंतर का मतलब होता है अन-, आभ्यंतर का मतलब होता है अंदर, आभ्यंतर का मतलब होता है अंदर, और उसका वो तुमसे उल्टा पूछ रहा है, तो इसका उल्टा यानी विलोम पूछ रहा है, तो हो जाएगा बाहर, वहां, ठीक है, वहां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्स्थ का ए। ये नहीं होगा अंदर, मध्य और अभी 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 ये भी नहीं होगा, तो सिक्स्थ का राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि, अ, क्या दिया हुआ है, बच्चा शब्द का तत्सम रूप होता है। अच्छा, ये क्वेश्चन आया है तुम्हारा तद्भव और तत्सम से, तद्भव और तत्सम से ये तुम्हारा क्वेश्चन आया है। क्या होते हैं ये तद्भव तत्सम, ये भी जान लो जरा। देखो तद्भव, सबसे पहले तद्भव देखो, भव का मतलब होता है हो गए, हो जाना या फिर हो गए हैं, ऐसे याद करो। भव का मतलब हो गए हैं, ठीक है। और तत्सम का मतलब होता है, सम का मतलब होता है समान यानी बराबर या फिर उसके जैसा, ठीक है। सिंपल सा याद करो, जो संस्कृत के टिपिकल वर्ड्स होते हैं ना, उनको तत्सम शब्द कहते हैं, संस्कृत वाले वर्ड्स को। और जो hindi वाले होते हैं ना, उनको हम कहते हैं तद्भव, यानी वो संस्कृत से hindi में कन्वर्ट हो गए हैं, लोगों ने अपने बोलने में इजी लाने के लिए उन वर्ड को कन्वर्ट कर लिया है, उनको हम कहते हैं तद्भव शब्द, तद्भव शब्द। I hope समझ में आया होगा यहाँ पे तद्भव तत्सम मैं क्या बात कर रही हूँ, ठीक है। अब देखो एग्जाम्पल से मैं तुम्हें समझाती हूँ। बच्चा शब्द का तत्सम रूप क्या है, यानी वो ये कह रहा है, उसने ये मेंशन कर दिया कि ये तो तद्भव है बच्चा, इसका तत्सम बताओ, यानी इसको संस्कृत में क्या कहते थे, बच्चे कहते थे, बालक कहते थे, वत्स कहते थे या बाल कहते थे।
तो इसको इसको हम कहते थे वत्स, ठीक है। अब आज के टाइम में थोड़ी ना कोई कहता है कि वो वत्स खेल रहा है, यही तो कहते हैं वो बच्चा खेल रहा है, वह बच्चा खेल रहा है, ठीक है। तो उसका तत्सम हो गया तुम्हारा क्या, वत्स। तो संस्कृत वाले वर्ड्स को हम कहेंगे आपके तत्सम, ठीक है। नेक्स्ट तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवेंथ का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पीताम्बर में कौन सा समास है, ठीक है। पीताम्बर में तुम्हारा कौन सा समास है? देखो समास कितने तरीके के होते हैं, अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, द्वंद्व, कर्मधारय और तुम्हारा बहुव्रीहि। इसका राइट आंसर देख लो पहले क्या होता है। इसका राइट आंसर होता है पीताम्बर का कर्मधारय समास। अब एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, जो भी तुम्हारे अदर एग्जाम्स है ना वो इसको मानते हैं पीताम्बर बहुव्रीहि समास को। आयोग मानता है यूपीएस यूपीपीएससी इसको कर्मधारय समास मानता है। अब अदर एग्जाम इसे क्यों मानते हैं ऐसा, वो भी देख लो ज़रा। देखो बहुव्रीहि समास हम उसे कहते हैं, यानी इसमें पर्टिकुलर ये होता है कि दो वर्ड यूज होते हैं ना, जब दो शब्द जुड़ते हैं तो वो किसी थर्ड पर्सन का ही आपको बोध कराएंगे। यानी अगर दो शब्द जुड़ेंगे तो वो किसी थर्ड पर्सन का आपको बोध कराएंगे। जैसे मैं तुम्हें एग्जाम्पल सुनाऊं, एग्जाम्पल बताऊं, लंबोदर, लंबोदर, ठीक है, ये किसके लिए यूज़ होता है? ये आपका गणेश जी के लिए यूज़ होता है ना, है ना, ये आपका गणेश जी के लिए यूज़ होता है। और अगर मैं कहूँ कि अब मैं इसका इसको अगर तोड़ूं, ठीक है, तो हो जाएगा लंबा प्लस उदर, यानी जिनका उदर लंबा है उसको उनको हम लंबोदर कहते हैं। और किनका उदर लंबा है? वो गणेश जी का लंबा है, ठीक है। और अब इसमें आ, इसको अदर एग्जाम जैसा क्यों मानते हैं? अब देखो पीताम्बर को अगर मैं तोड़ूं तो ये हो जाएगा पीत प्लस अंबर, यानी पीले हैं अंबर जिसके, अंबर का मतलब होता है वस्त्र, ठीक है, अंबर का मतलब होता है वस्त्र। तो ये पूछ रहा है यहाँ पे पीले हैं अंबर जिसके, यानी भाई कृष्ण भगवान जी हो गए। तो इसलिए ये लोग मानते हैं कि ये बहुव्रीहि समास में आता है, बट आयोग मानता है कर्मधारय। तो यानी अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछ ले पीसीएस में तो आप कर्मधारय ही मार्क करेंगे। समझ में आई मेरी बात? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। अच्छा यहाँ पे ये मैंने तुम्हें कर्म बहुव्रीहि तो समझा दिया, अब मैं तुम्हें कर्मधारय भी तो बता दूं कि कर्मधारय होता क्या है। देखो कर्मधारय में कुछ नहीं होता है, इसमें पहला पद विशेषण होता है कर्मधारय का। क्या होता है? पहला पद विशेषण यानी एडजेक्टिव होता है, यानी पहला पद जो है वो विशेषता बताता है। एग्जाम्पल देखो जरा, नीला प्लस अंबर, नीला प्लस अंबर, नीला प्लस अंबर, तो ये क्या हो जाएगा? नीलांबर, यानी अंबर जो है वो नीला है, ठीक है। तो पहले ने बताई ना विशेषता कि नीला अंबर है, तो ये तुम्हारा कर्मधारय समास हो गया। अवयवी अवयवी भाव समास को देखो, अवयवी भाव समास के एग्जाम्पल देखो तुम, इसका होता है यथा, है ना, या फिर ला, ये जहाँ लगे होंगे ना स्टार्टिंग में समझ जाना, या फिर होगा बा, ये सब होते हैं अवयवी भाव के, जहाँ ये लगे हो वहाँ समझ जाना। अब देख लो कैसे समझ जाना, यथा मीन्स यथाशक्ति, या कुछ भी दे सकता है वो, कोई और वर्ड दे सकता है तुम्हें, ये हो गया यथाशक्ति, या फिर दे सकता है तुम्हें ला इलाज, देखो है ना, ला इलाज, तो इसमें स्टार्टिंग में ला लगा है, इसमें यथा लगा है, है ना, तो ये सब हो जाएंगे तुम्हारे अवयवी सम, अवयवी भाव समास। द्विगु में क्या होता है, इसमें पहला पद जो होता है ना वो संख्यावाचक होता है, यानी उसमें नंबर होगा कहीं ना कहीं, ठीक, ठीक है। जैसे इसका एग्जाम्पल देखो, त्रिफला, इसको मैं तोड़ूं तो कैसे बनेगा ये, ये बनेगा तीन फल, यानी फल जो है वो आपके तीन हैं, ठीक है, यानी फल जो है आपके वो तीन हैं, तो ये हो जाएगा आपका, इन्होंने नंबर बता दिया स्टार्टिंग में ही तीन, तो ये हो जाएगा तुम्हारा द्विगु समास। I hope यहाँ पे समास सबको समझ समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखेंगे हमारा ये ग्रामर से क्वेश्चन पूछा है इन्होंने, रामचरितमानस की रचना किस भाषा में हुई है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि रामचरितमानस की रचना किस भाषा में हुई है, खड़ी बोली hindi में, ब्रज भाषा में, अवधी में या फिर मैथिली में। इसका राइट आंसर देख लो, इसका राइट आंसर हो जाएगा तुम्हारा अवधी भाषा में हुई है रामचरितमानस की रचना, ठीक है। अब मुझे कमेंट में जल्दी से ये बता दो कि रामचरितमानस को लिखा किसने था। बहुत इजी है, बहुत कॉमन है, कमेंट में बता देना कि रामचरितमानस को किसने लिखा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऐसे शब्द जो उच्चारण और वर्तनी की दृष्टि से समान हो पर व्युत्पत्ति तथा अर्थ की दृष्टि से भिन्न हो, वो क्या कहलाते हैं, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि ऐसे शब्द जो उच्चारण यानी बोलने में और लिखने में समान हो पर व्युत्पत्ति की दृष्टि से भिन्न हो, ठीक है, यानी उनकी उत्पत्ति और अर्थ जो है वो अलग हो, यानी दो वर्ड है वो सेम है, ठीक है, बट उनका मीनिंग अलग अलग है। सिंपल सी बात में ये बोल रहा है, उनको हम क्या कहेंगे, पर्यायवाची बिल्कुल नहीं कहेंगे क्योंकि पर्यायवाची में सारे मीनिंग सेम होते हैं। विलोम शब्द बिल्कुल नहीं कहेंगे क्योंकि इसका मतलब उल्टा होता है, या फिर उपयोग में से कोई नहीं, ये भी नहीं होगा। इसका आंसर हो जाएगा समरूप या समोच्चारित शब्द, ठीक है। जो शब्द उच्चारण और वचन वर्तनी की दृष्टि से समान होते हैं पर व्युत्पत्ति यानी ओरिजिन और अर्थ की दृष्टि से और मतलब की दृष्टि से भिन्न होते हैं, उनको हम समरूप या सम, समुच्चारित शब्द कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, अच्छा, यहाँ पे मुझे लगता है स्लाइड ना थोड़ी गड़बड़ हो गई है क्योंकि इसमें क्वेश्चंस और भी थे, ठीक है। यहाँ पे तो सिर्फ कितने क्वेश्चन हुए हैं, यहाँ पे तो सिर्फ 19 ही हुए हैं। ओके, नो प्रॉब्लम, मैं जब नेक्स्ट इसमें लेकर आऊँगी, ठीक है, क्वेश्चन जो मैं 2018 के अब आपके साथ डिस्कस करूँगी, तो इस 2019 के जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं ना, मैं वो उसमें ऐड कर दूँगी। ओके, प्रॉब्लम की कोई बात नहीं है, इसके वाले क्वेश्चन मैं उसमें ऐड कर दूँगी, ठीक है। यहाँ पे शायद कुछ स्लाइड में गड़बड़ हो गई है, मैं वहाँ पे उसको कवर अप कर दूँगी, आप बेफिक्र रहिएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक न्यू सी सेट के साथ, 2018 का डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।